सत्षिरियकाल जी मैं तो अपना सतनाम सिंग कैंथ एक वर फिर तो हाजरां तो अदिवासे अज एक महोड बोथ महत्त पूर्ण कवी लेके सबतो बहला एक बसे ही सूचन है कि जड़े अपने लेक्चर ने सारे नर संजे करो वत्व विद्यात्यान नर जोड़ो डाउट सुन देने और वद्वद लेके आओ ता ज़्यादा मैं लंबी काल नहीं करूंगा क्योंकि फ्री ओफ कोस्ट तो नोगी स्टड़ी प्रवाइड किती जारी है तो अड़ी त्यारी करवाई जारी है सारे दक पहुंच करूंत अब जाबी माबुली ही विक्सित होएगी ते दूसरा केंदे निला की कर पड़ा हो पड़ा अंत पड़ेदा पड़ा ता सारी काल तुछ समझदे हो समझदार हो सारे जाने जादा कहला ना करते हो यह लेक्चर शुरू कर दे हैं क्योंकि आज सारे जान करी मेरे को लगेदे सबंद भीचे से कवीदे सबंद भीच उपलब्द हैगी है अब को जब शत्रा में गुनगुनान लग गया अप अथों ही चक्रना शाड करांगे एक टकनिक अपनाई हुई है मेंने उस तरी के ना थुन चंगी तरह याद हो जे जाद चीजन हियाती दे सब टैलूंआ विचे बगावत केड़ी सूर एस सत्राविच दुन चल करी है क्लीर है बगावत भागी का विता विच उह लेगी है ठीक है तब गावत दिगाल लगा झाने की प्रक्ति बाद या जुजारवाद दी गली होवे ठीक है हो सकते नकसलबाद इद गल वी होवे बगावदिगाल हो रही है चलो कुछ सत्रा मैं तुन्हों होर गुर गुर ना रहा है आए हन साधे पिंड लागगे जागो जे नहीं जागगे वक्ष वक्ष सूरत ते वी हन सब मिले जुले चलो चलो काफले वाले चले चले ताँ एवी सत्रा कुछ एह ब्यान कार यान की कुछ प्रक्तिवादी ठीक है समझके होंगे आज जापन किसता जिकर करन वाले हैं जी हाँ आज जापन करन लग्यां जिकर एक बहुत ही प्रक्तिवादी तारा दे परनाई होए प्रक्तिवादी लेहर नू अपनाउन वाले दुझे दोर दे एक परमुख कवी दि प्रविर्थी तोनु पता लग्य होगी ना दि प्रमुख प्रविर्थी तां देखो जी प्रक्तिवदी ही है काफी बार प्रशन आ चुक्या कि बाभबलमां दि प्रविर्थी केड़ी है किस तारह दे प्रता हुए ने है प्रक्तिवादी तारा दे प्रनाई होए लेखकने या कभीने ठीक है कुछ संग्रहां विच्छेना दे सुझ वाद्धा विजिकर होएगा सुझ वाद्धी गल अपां गे जाके जाता यसी लेक्चर चे करांगी देखांगी किना लंबा लेक्चर होंदा है या फिर जो प्रविर्थियां वाला स्पेशल एक लेक्चर तो डिवास्ति त्यार करूंगा ता वो दो सुझ वाद्धी बारे क्लीर कर दूंगा मैं सारा केड़ा संगर है किस तरा दी प्रवेत्ती दे अधीन आउंदा है ओ जायन नदा जुरूर जयतन करांगी अपमां तां हुनमें सिद्धा ड्रेक्टना दे जीवन ते आरें बाला टाइम नाल वेश्ट कर दे होए क्योंकि काफी वड़ा काफी जाजा कुछ मेरे कुले दे स् जीवेज़ा जनम है ओ उन्निसो पंदरां इश्विवी विच्च 21 अगस्त नूनिसो पंदरां इश्विवी विच्च थाकुर दिनना नाथ इनादे पिता सी जो की हकीम दा कार्ज कर दे सी जी हकीम सी ते माता ज्यान देवी देकर पिंडर नेष्टा जिला अमरिस प्रिखेए इनदा जनम होया हुँझे हिनधा बच्पनता नाम है ओ हैका जी श्वनु पते हैं का फी मशूर है एक क्षुचन भी आजानता हुंता है तब बच्पनता नाम है गा मंगल सेंड पर बावा बलवांता जिना असल नासी ओसी बलवंत राये आपनी शुर्वाती रचनावी शुर्वाती रचनावी झ면 तरहे हम्हें छोड़ा मौल पमेशा का ह हुझा। ये दे बारे एक कुछ कहानी जी एक केंदे शायद खूड़ी दे टेर तो मिले सी है कुछ इस्तरा दी हैगा पाउधे बारे जाधा चर्चा नहीं करनी ते दुझी गाल में जडिया पामेशा कर दे हुन्या की मुडली सिख्या इना ने अपने पीता कोलों ही ग्रहन किती जैन सिखंदर नामा अजय यहां पुस्तकापणा यहां फेर पुस्तकापणन तो बाद एज्युकेशन प्राप्त करन तो बाद इना ने कोछ काम वी लब्बया मुणिमीदा काम सिख्या इना ने ठेकिया एक लंडे मुणिमीच लंडे पाशा हुन दिया मुणिमीदे विच ना जड़ी पाशाच लिख देने सारा साव कताब उन लंडे पाशा बोल दे हैं ता लंडे आवी चिना ने पड़ाई किती पड़ाई करन तो बाद अगर पड़ाई देना लापाश दिकर करिये ता इना ने जड़े एक पड़ाद्दाजी ता नाम भी तुरूमें जरूर दस्वंगाए थे मिशर मूल चंद यहां दे पड़ाद्दाजी सान ता परक्तिवाद्दी पंजाबी करता था सब्तो प्रवाब शाली कवी पुछल यही नहीं बावाबल बंत पुर क्योंकि यह है केंदेने ना दी कविता इन्नी जो शिल्ली सी की आम लुख दे बुद्धी तों भी उपरो लंग जान दी सी यानि की कतरा दा एस कवी दे अंदर बोधिकर हा सवाद भी मन्ने जान दा कि यह नदी रचनावी चो बोधिकर हा सवाद दी चलक सी क्योंकि आम पाठक दी समझतों यह नदी रचनावी परें चली जान दी सी हुन जदो पड़ाई किती सी नाने जित्थे नाने प्रिजबी पाशादा ग्यान ता ले आई नाली नाने हिंदी उर्दू संस्क्रीत अते फार्सी पशामादा भी काफी ग्यान हासल किता हुन इना दी कविता विच देखो प्रक्तिवादितां प्रमुख तोड़ते हैगी ने फेर तो नोईवी दास्ता में ने क्योंकि पाठकां दी समझतों पराचाली जान दी है जो तो पड़ दियां कई वर गल्ला समझी न लग दियां ता बोधिकरह सवाद दा वीना दे अं ज़त अगर वाकवक तरांदी रांग वेखने होना कि किस तरांदार एहे रचनावार आच देसी ता अध्यात मकता विच चलक देसी मानवता राश्ट्री ता राश्ट्रवारे पुरेगवाल करदेसी परकिर्थी चितरन परकिर्थी दा जिकर आउंद है मिथिहास दिंगल कर दे सी मिठनूले की कलपना वी क्योंकि जदो कलपना आपका किसे विशे विच्जा किसे रचना विच्छ शामल कर दिनने या ता नैचूरल है कुदरती है हो कि कलपना दा मंडल अध्यातमना जोड़े हैं ते फिर ओ आम पाठक दी पहुंच तो दूर चले जानता है ताहीं कियातमन में उपर कि एहे आम पाठक दी समझतों नदी यदि कविता है थोड़ी दूर सी जिस करके बोधिकर हस्वादी कभी वीरानू मन्या जान्दा हैगा कुछ हद तक बाकि प्रीत दी गाले कित्ती सी रहने प्रीत दी गाले क्यों कित्ती सी ओवित हुन मैं अग्गी दास दूंगा क्योंकि एहना दी एक प्रेमी का हुन दी सी जी जिदा नाम कृष्णा सी ठेक्या जी ओधि खामोशी मतलब एना दा प्यार सीरे नीं चड़ेया व्याग से हो प्रेमिका क्रिशना सी ओधी खमोशी इना दी कविता लिखन दा एक कारण बन या उथो प्रेयर ना मिली एक आशक देयां व्यांग ता है गई यह ना कटाक्ष व्यांग प्रक्तिव दी कवी होएगा ओ व्यांग ता कसे गई कसे गा ता इना ने प्यार नू जिन्दगी दी सब्तों उत्तम वस्तु मनने है क्योंकि इना नो खुद प्यार होया सी किते होया सी जदो यह रामलिला देखन गए सी ता ओधों यह प्यार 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 पूर्णी चड़ पाया जिस करके इना दे मन दे अंदर एक पीड सी इना ने अपनी निजी पीड नू लोक पीड बना के पेश किता अपनी यह कवितामा दे विच्छ यानिकी निजी प्यार नू नी पेश किता ड्रेक्टली निजी प्यार नू लोक काना दा दर्द बना के अपनी रचना दे विच्छ पेश किता याणि कि प्यार सारा कुछ प्यार कारन शर्वा शुरू होया है लिखना येड़ा कभी है गावाब बुलवांत ता इनल लई सबतो उत्तम वस्तू भी फिर प्यार होगी जिन्दगी दी सबतो उत्तम चीजन लई एक समय स्टार्टिंग दे विच्छ प्यार से उण क्रिश्णा देप्रवाब तों इलावा क्रिश्णा दि प्रेरना तो मिलली बिलली है देवी दाज हिंदी नामक एक विद्वान तो मिलली है बाकी हो वी नाद प्रेणा स्रोत रहेने जी में सुजान सिंग इश्वर छित्रकार आा मर सिंग जीनाणू एज और 1968 Mr. सिंग यान हृन प्रेण वार प्रेणा सरोत रहेने एविज बंदे रहेने यानि किनाने कवता लिखनी ऐस्तरा शुरू किति बॉरác तो गरीब सी है ठीके जैसा प्रपरवार्वार दा गरीब सी ताइनानों कामभी करना पया ताहिया लिए मुनिमी ना जाक्ता सी मतलव उस्तो एलावायानना ओर छोटे उस्तों भी काम करने पये आर्थिक इन मंद हाली दें चालिया जाल्दीआ गत्ते देडबेबना। सूत नूरंगण करना का अर्थिक पकों कम जोड़ सिए है कि इना दी काव चेतन दिगाल करिये मतलब इना दी कव्ता विच्छ कॉंशियस किस प्रती सिये चेतन पाव केड़े ओ बंदे होएने व्यक्ती होएने जीना बारे यहे लिखन लगे सोच दे हन्दे सिखी माइंड चो ओना दी आ रचनामा जाओना दी बारे चलदा रहना सिये ने माइंड दे विच्छ ओज होएने रुसो, मारकस, लैनिन, महात्मा बुद्ध, शीव पारबती एक डे हैगे ने जी चेतना विच्छ, काव चेतना विच्छ रहेने, कॉंशियस माइंड विच्छ, उपरी मतलव, अब पढ़ दे ना कॉंशियस, सबकॉंशियस, अनकॉंशियस, ए पढ़ दे हाँ, ए सारे तोसी अपना विशा नी हैगा, ठीक है, ता एदे बार एजी कर रहे थे, करना सही नी हैगा, तक काव चेतना दे, विच्छ न दे, ए परसन मुझूद सी, याद रखने, मतलव, ए इना दा, एक तना दे इना उते असर सी, ता इना दी जड़ी शैलीनू, मतलव, इना आदी उबर्दी है, ता इस करकी विच्छ न दे अंदर प्रक्तिवादी तारा पर चले तो हो इना दे अंदर, लैनिन भी यही काम करता है, ठीक है जी, ता इस मतलव, काव चेतना देजिए, हिस्सा पड़ीने, ए व्यक्ति, एना दे माइंड चे रहे ने, जदो है लिख द अदे ंदर फिलोस्फी, हो इना दे चेतना विच्छ कुम दी रहे नी सी, जिस्नु ए कविता दे रूबे च फिरो उना दी शैली नू अपनी शैली बना के यह पेश कर दे सी इस्तों इलावा इना ने येड़ी कविता लिखनी शुरू किती इना उते उर्दू मुशायरा ना प्रवाप प्या येड़े उर्दू दे शायर होए ने जिना विच्चों पर मुख तोड़ते मुहम्मद इकबाल तो एहे बहुत प्रवावित होए उना तो प्रवावित होके इना ने लिखना एक तरा शुरू किता ताही इना ने सब्तों पहला उर्दू विची रचना किती जिदा नाम है शेरे हिंद शेरे हिंद अर्दू विच परकाशित होई सिया ना दी 1903 इश्वीदे विच शेरे हिंद नाम किना दी पहला संगरे है वो उर्दू ज मिलता है अगर उर्दू दिगल करी पर एस संगरे है नूं अंगरेज जाने जब्त कर लिया सी जोगी प्रक्तिवादी बंद है मासवादी विचारता रहा है अंदे बिच मतलब औने परनाया होया एक तरह दा ताह अंगरेज जनर आड़ा लूगा ठीक्या जी समेदे अकोर्डिंग 1915 जनम हैगा पकाल कर चु अगरेज जनर लिखने शुरू कर दों कि तीया वापां बात ची जिकर कर देयां ठीक है अगर होर गाल करिये इना ने जड़ा चोकी इना उपर अंगरेज जी कुछ कवियां दा भी प्रवाव रहा है अंगरेज जी रुपाकार एक होया है सोनट इना ने ओजनो अपनाया ते फिर अपनी कविता लिखी सोनेट एक इटेलियन पाशादा शब्द हुंद है जिदा नाम है सोनेटो सोनेटो तो आया है जी है सोनेट जड़ा हैगा सोनेटो तो बने हैं सोनेटो इटेलियन पाशाद है सोनेटो तो सोनेट बने हैं एक काव रूप है जी अंग्रेजी दा अंगरेक जी दिखासित थी खासित है कि एक जड़ी पंग्तिया हुंदिया ने कुल चूदा पंग्तिया हुंदिया ने आठ पलस छे दी तरतीब बन दी पाँ मुझ्णियां पहला आठ मकतियां हुं दियाने जी जिदे विच मनुखी जीवन बरे दस्यां हुंदा है जी था कि जीवन किस तरह आ तरह आए ay भाज 56 शतरा स्थी फंक्त यांते विच्प नुख यो उपर नुख येह क्यूं है उथे निर्णे ले जान देने उथे इकतिनाना कोश्टन करके उद्हा उत्तर देता जान दे उथे पत्प युद्ट ये पीछली है याने निरने कड़े जाना देने की मनुख जहा क्यूं है ज़री पहली पंक्ती है उदा तुकानात मेजल चोत्थी पंक्ती नर हुंदा दुझी दा तीजी पंक्ती नर हुंदा एस तरी के नाले हे ओडर चलदा उमीद है सोनड पारे समझगे होंगे इस तो इलावा अगर आपा गल करिये मैं बोट ते आनल जो इने नोट सारा किते तो आड़ेवास ते बोर रहे कि कुछ छड़ा ना तो नुसाब कुछ अपना भण्ड़ दमा ता एक पार्टी लई भी सरगर्म रहे राजनितिक पार्टी लई भी सरगर्म रहे कांगर्स पार्टी लई उना दे मेंबर सी है कदों बने सी 1903 बैं मेंबर बने सी कांगर्स पार्टी दे है इस तो इलावा गल करिये ता इना दा इक इना नू शताब्दी दा वरा रहे ना दा इक सन 2015 तब आवा बलवां दिस्ताब्दी दा वरा केड़ा है स्ताब्दी पता है क्लियर है कि स्ताब्दी मतलब सो साल अगर जनम 1915 चो होया है ता सो साल जोडांगे ता 2015 बने गया ता स्ताब्दी दा वरा पुचलें बाब बलवां दा 2015 ए तुसीं याद रखना है ठीक है जी यना ने असतरा हुन पढ़ाई दीवी अपा गल कार ली यना दे शुरवात्ती नाममा दीवीगाल कारली यना दे जनम स्थान पिता माता दीवी गल कार ली परविच्ति दीजारा जुरवात विचि की आपका याँदूने याँ पहला मैं थुनू ये दास्दमा कि यहां ने पंजाब्बी विच कविता लिखनी शुरू असल दे विच उनिसो छत्ती विच करती सी पर जड़ा ना दा पहला काव संग्रे आया ओ उनिसो इकताली विच आया महानाच सिरलेख अधीन इसी तना फेरीना ने अमर गीत 1902 विच प्रकाशित होया जवाला मुखी 1903 विच प्रकाशित होया बंदरगा उनिसो कवंजा विच प्रकाशित होया बंदरगा बार एक गल याद रख्यों कि ये नादी शाकार रचना बुचलिन बंदरगा आएजी करदेना दिक्रापा सारीन अच्रामादा आगे जाके पहला संगरे ये नादी सुनलो की कदों परकाचित होए कावसागर नाम दा जड़ा एहरांदा कावसागर नाम दा चूनवा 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 कावसागर नाम दा चूनव रहा है सुगंद समीर जो की उन्सों उनाहट विच परकाशित हो या इस तरह पजाब्भी विच्छिना ने कुल्म लाके छे काव संग रहा है पजाब्भी साहिद्धी चोड़ी पाए एच यहां दे विच्छोई क्चोणवा संग रहा है याद रख्यों काव सागर उन कवितात नों इलावा अगर थोड़ा रास्द्मात नों पर रापना विच्छाता है नीं क्योगे अपन्ण प्रावसर अपने 1 कविते थोड़ते ही पड़नेяз तोड़ने चनावी श्था नाम है किस्किस तराने नाच तई नस एप वार्थतख पुस्त्तक है इस तो इलावा एक वार्तक बुस्तक हो रहा है जिदा सिरलेहदा नाम इना दे नाम होती ही है बावा बलवांत दी चोनवी गद रचना गद तो इक लिए रहा है कि यहे वार्तक रचना है तो इक लिए लेख वी वार्तक देही सेध्य अंदरी आजान दे हुन देने राग ते रंग दा नूर अते होर लेख राग ते रंग दा नूर अते होर लेख एवी लेख संग रहा है जिसनु की गुर्मुक सिंग ने संपाधित करवाया सी ये तुसी याद रख लेओ थोड़ा जा चलो वैसे कोस्चन सकने ना दे कविता उत्ते ही आएगा काव संग रहा है उत्ती आएगा पर फिर वी याद राख लोकी राग ते रंग दा नूर अते होर लेख नाम दा इकना दा लेखां दा संग रहा है जिनु गुर्मुक संग ने संपाधित करवाया सी जी अग्गी जली अगर आपां होन इनाद दिखर कर देया दिहांत दि धांत जदर इनादा होया दिल्ली βीखे होया ठिके जड़ा जर जन्म होया चुता अमर सर विखे होया सी ने इस्टा पिंड़चि दिहांत होया दिल्ली वीच Concanch 1962 नूहोया जून दाहो महीना सी कारण की सी दिहात दे विचे लू लग की सी जरानू हां जी लू लगण करके इना दिहात होया सी हुणपां गल कर दिहाच इना दे काव संगर्ए ऑपरे जबा मोस्ट इंपोरटेंट पाट है तो प्रशन इनादे काव संग्रेय ज्यादा बरन दे चांस है जेने ता इनादा प्रथम काव संग्रेय अब गल कर चुकिया हैगा महानाच जो की 1901 इस वीच प्रकाशी तो होया सी ठीक है जी एस पुष्टक देजडे मुख शब्द ने शुरुआत देविच लेख कबारेजा रचनाबारी लिखे जान देने ओ खान बहादर अब्दुल चुगताई ने लिखे जी महानाच काव संग्रेय अंदरेना या कुल 75 कवितामा मिल दियाने ए पुष्टकेना ने स्रदार पाल सिंग नू समर्पित किती है सदार पाल सिंग कोण सी प्याबी बोली दे सेवक सी होगी साहित दे सचे पारखू सी तब पाल सिंग जी नू इना ने महानाच अपनी पुष्टकेडी है ओ समर्पित किती है उन महानाच दे अंदर मैं कुझ कवितामा दा जिकर करदा ते उनादे विशेदास दा नाल नाल जी महानाच दे अंदर एक कविताम दे तेरा मेल कलीर है तेरा मेल मेल तो बाव प्रेम अनुपवतों वैसे वी श्रुवात ती होई श्रुवात होई चिनांदे क्योंकि एनादे निजी प्यार दी पीडासी जीसनू इनाने लोग पीडबना के पेशकिता समाज दे विच अपनी कवितामा राहीं क्रिशना नामदियों कुडिसी जीदिनाल इनादा प्यार संपूरन नहीं चड़या हैगा तेरा मेल नामदी कविता महानाच संग्रेविच दर्जय जीडी की बाव बलवान्त दे प्रेम अनुपवनों उजागर कर दी है एसी तरा युद तेरा मेल इनी इंपोर्टेंट नी क्योंके फ्रेम नान्वच द्रेट्ण काविता महान आच्टी मेरे कर दे सामने इस तो इलावा महानाच विच एक मेन कविता मिल दी है जो थोड़ा इदे प्यार संकल्पतों हटके है जो इदी प्रमुख प्रविर्थीदिता अरनी है बाग्गी एदी इंकलाब भी कविता है बट ए इंकलाब भी थोड़ी एभी मतलब क्योंकि कलपनावी ना चे हैगी सी ताहिता पक यहां कि आम पाठक दी समझतों बहार सी बोधिकर हासवाद भी हैगा सी ना अंदर थोड़ा बहुत बाग्गी कविता भी जड़ी एगी है एक ख्याली इंकलाब भी कविता है ना दी जिस तरह कुछ सत्रा ने इस कविता दी हैं छड़ी एक अविता मील्धी अनुदी देशबक्ती कवीता मील्धी हैं देशबक्ती विच जंगदा विरोध ते अमणदी हमायत कित्ती गई है तो लिए रहा कि जांगता विरोत्ते अमन दे हमायत करन वाली यडी कविता होगी हो प्रक्तिवादी रंग विचरंगी होगी उच्चे निशानना वाले कविता मिल दी है जिदे विचिनने तनवान लोकानू उच्चे निशानना ते पक्किया मकानना वाले आख के समोधन किता है ते फिर उना दी जहानियत नूपाव फिर उना दे असलियत नूँ नंगा किता है उन्हादी मानसिक्तानू पेश किते है ता एवी एक प्रक्तिवादी कवितायना दी एक कवितायना दी पारो मिल दी है जो पुझीवादी निजामनू तालां दी है पुझी वादिया दे विरुद्ध इनडे प्रेरियावी सी अपड़ी कवितामारा हीं की प्रेरियादिती सी कि किस तरन दा कोड करने हत्यार बंद प्रक्ति वादि कभी है हत्यारादी गल ठीक है अग्गे जाके जुझार वाद नक्सलबाड चल दिया पांच दे टैम हत्यारादी गल हुंदी है पर फेर वी एने भी हत्यार बंद कोड दी गल कित्ती है याद रख्यो एने प्रेरियाई पुझी वादि करने ताहिं टकाने आणंगे जे उननलाग हत्यार बंद कोड किता जाओगा इस तों इलाबा महानाच गज़ होर कविता मांने यमें तेरा इक दिल है जान दो एदे विच भी प्रेम दिगल है श्याम दि लाली तार्यां परीरात कृषणा दी आयून ते एक उज़ कविता मांने जड़ियां महानाच काव संग्रै दे विच दरजने जी पर चल दियां एनद दुझ्य काव संग्रें वालनु जीड़ा है गाजी आमर गीत 1901 तो बाद नाजी नाड उन्सो ब्याड़ी विच्च जानेकी दुझ्या काव संग्रें नाजी नाड आगले साल एनद प्रकाशित होया जीड़ा सिरलेख आमर गीत उन्सो ब्याड़ी ची प्रकाशित होया। ए समर्पित किनु कित्तैना ने रड़ा पिछे पागाल कित्ती सी खान बहादर अब्दुल चुकताई जिने पिछली पुस्तक दे मुख शब्द लिखे सी उसनु हुन एहे दुज्जा संग्रैनी समर्पित करता सी। हुने खान बहादर है कौन सी लहोर दा रहन वड़ा सी जी है। ता इने समर्पित कित्ता खान बहादर नुए संग्रैं। तो इक खान बहादर ने दिमारे केहा सी कि बावा शायर रांजा सब्दा संजा। एक खान बहादर चुकताई ने बावे दे पुस्तक दे अरंब विच ये लिख्या हुए है अमर्गीत पुस्तक दे अरंब विच चुकताई दे शब्द ने बावा शायर रांजा सब्दा संजा ता यदी पुमिका पाल सिंग ने लिखी है देख उल्टो हो गया पहला पाल सिंग नू समर्पित किती सी ते मेन शब्द खान बहादर चुकताई ने लिखे सी महानाच दे विच अमर्गीत विच अमर्गीत विच मेन शब्द या पुमिका यदी बन्नी है ओ पाल सिंग ने मन ते खाण बाद दर जुगताई नू समर्पित हो गया केड़ा संग्रहा है आमर्गीत दोन्नों वसा आप शूल्ट ने याद रहें जिगा तो अन्नु एस संग्रहा विच खोजा पात देन चार का वितामाद अधिकर कार लें निया जिस तरह पिपल दिया छामा ठीक है जी यह क्वेट है क्योंकि आप गल्ड प्रकर्टी चित्रण विन अंदर है तुन प्रकृती चित्रण विद्धित अग्याद तुन दे इंतजार विचे कोर्ण मनुख एस गल्न शावा नामक का विता विच खितिया ने थे काफडा नामक कविता मिल दी है काफडे तो क्लियर गाला कि यह है प्रक्ती दीकाल करोगी ठीक है जी सासी लोकां दीकाल करोगी मुपने की देख रहे हैं है कि जड़ा आदमी है क्योंकि पुंजीबाद नजाम ने तंकार रख्या है ठीक है उदे बाद विरुद्ध थ्यारबंद कोड करन लिए प्रेरना दे रहे हैं पिछ आपा दिकर किता है ता आम आदमी दे संतुलित जीवन लिए कहन दे कि ये दुनिया अनुकोड नी है कि उन्हों जीवन ने दित् तागी हथ्यारबंद कोड करना भूगा ठीक है जी ता नमे नमे सुपने नामक कविता भी एस संग्रेविच दर्ज्या जी एक बे नाम फुल नामक कविता है जीदे विच मनुख बे नाम है पहचानी नी मिली होई मनुखनू गालोही आगी कि पुंजीबाद निजाम गर क पहचान नी मिली होई आम वर्ग निमन वर्ग ओ दब्या गुचला पे है ता बे नाम फुल यह थे फुल अपना एक कम नुखनू कैदांगे बे नाम जिनुब नाम नी मिला होई पहचान नी मिली होई ता यह कुझ कवितामा सी यह दे दुज्य काव संग्रेविच दर्ज जिदर सिरलेख है अमरगीत जो की उनी सो ब्याडी शिविच परकाशित होया तीचे संग्रेवल वद्यां थोड़ा कवी है थोड़ा जा लेक्चत लंबा चला जाएगा चलो फिर भी उमीरत उसी सुन लोंगे थोड़ा फैदाई है जिनना मैं वद्द सुनगा तीसरा संग संगरे थोड़ा जा छोटे पहला वाले 2 संगरे अं कार्द है जित्थे बाविजबल्वांतने पहले काव संगरे विच छंदा बद्दी था ख्याद रख्या है दुज्जे विच्च ओदे परगीतिक अंश थोड़े जे उब्रे मतलव ओधी तारा थोड़ी बदल दी गई शुरुवाच ता निजी प्यार तो शुरू होया सियो तारा बदल दी गई धी चंदा बदी दा ख्यालवी रख्या तुक बंदी दे विच कविता दी रशना किती पहले काव संगराय दे विच फिर बाद विच और ने परगीतिक अंश ले क्यां दे अपने दुजे संगराय दे विच ते खुलत तो कामल ले या मतलव चंदा बंदी नू थोड़ा चित्तर उलिक्केने उलिक्केने जिना जानकरी निस द दिति है त्राटस की रेलफ फाक्स आइंस्टाइन यह युग पुर्षाँ बारे ने व्यक्ती चित्तर मतले उलिक्केने इस संग्रेया दे अंतरगत कुल ठाई कवितामा मिल दियाने इस विच जिना विच अपकोज़ दी कल कर लेने है देश कविता बोती मत्त पूर्न है चोकी पिजाव स्कुल सिख्या बोड़ दे सलेवस विच धरज है ता ए देश कविता विच की कर रहे है एक जैहे देश दी कलपना कर रहे है जिते किर्टियां किसाना नो उना दी मेनत दा जड़ा मुल है उ मिले जिते वाही करन वाला जड़ा किसान है अपनी जमीन दा आप मालक बने क्योकी नहीं पुझी पतियां ज़ाज जमीदारां दे अंडर रहके एक आम किसान नो कम करना भेंदा है सारी फसल दा तुस्यों हिस्सा भड़ा है का जमीदार बगएरा पुझी पति लोग खायां देने किसान नो कुछ खास नहीं मिलदा ता इदी यहे कलपने कि देश वीच सवनू ज़ड़े किसान ने किरती प्राणे डे मजदूर ने श्रेनिया ने उननों उनना दी मेनन दा मुल मिले मेननने इस गल्दा दिकर किता है देश कविता वीचे में जादा दा जिकर किता है क्योंकि यह पन्जाब स्कूल सिख्याबोर्ट दे ठीक है जी क्योंकि ज़ड़ो निजाम हुँदा न पुंजी वादी या जिमिदारां दिकर कर दिया जा इस तरह लगा लो तुसी सरमाईदारी दिकर कर दिया ता एने विच्च हरेक व्यक्ति देज़े हितने परसनल हितने दूसरे व्यक्ति देने एक उसे याद रखियो हरेक अपने बारे सोच दे कि मेरा कम बन जे ता हर शक्स दे हित दूसरे दे हितनल तकरम देने यह तो पुंजी वादी निजाम दी गालों हुं दिया इस तरह जवानी नादी कविता मिल दिया जी देवी चिनाने पहले विशव जुत्तों मगरों किस तरह बेरुजगारी फैल गी सी ठीक है किस तरह आम इंसान बेकार हो गया सी ता बोध मड़ा प्रवाप्या सी काम इंसान दे उत्ते ता जवानी कविता सारी जवानी रूल गी सी एक आम इंसान दी तां उदे विच्छ अधग थिकर किता है नेक्स्ट लें हरामी कविता दिगल कर देया हरामी कविता दे विच्छ अपने इंकिलाव विचार ही द्वारा फेर वेक्त कितेने तो इनाने एवी के है कि कोई भी बच्चा तरतीते आ गया पैदा होके ओ नजाइज नहीं हुंदा इनाने एहे गल कही है यो ओ प्रकिर्ती दे नियमादे अनुसारी जन्नम लेंदे नदा इमनने हरामी कविता देविच्च एसी तरा अनोखा खुदा नामक कविता एक होर कविता एनादी जवाला मुखी काव संगर दे अंतरगत एथे एनाने अनोखा खुदा इश्वर गायडे लोग पगवा अप पखंड मना की मतलब अपना काम काड़ दे ने पुजारियां नोख पुजन वाले लालो ठीक है जी खास तोड़ते पुजारियां जड़े एमने पुजारी ने मंदरा दे विच्च जाके ते होर तारमीक स्थला दे उत्ते जड़े दखावा कर दे ने कि यसी इश्वर कि है नहीं मतलब एकतरा दी नास्तक परविर्ती एना दे अंदर आई नास्तक विचारतार आ एना दे अंदर आई कि रब है नी जोदो एना ने एचीज देखी कि यड़े पुजारी ने मंदरा दे ओ खुद ही लोट्टू वर्ग चे शामल ने ता एना ने एना दे मानचे आया कि रब किते है नी एकतरा नास्तक प्थोड़ा जा हो ए इस काविता दे वीचे एनुखा खुदा काविता दे वीचे तागे कुछ कविता मासी जवाला मुखी काव संग्रह दियां अग्या पचल देना था बोती महत्त पूर्ण काव संग्रह जड़ी ना दी शाका लोडनी थे उस्तोबाद उनने उन्चो कवंजा दे विच एड़ा इस संग्रह लिख्या परकाशित हुए है जिदा नामे बंदरगा इननादी शाकार रचना एही बनी जन्दी है ते वंड तो पहला बाकी संग्रह सी ए वंड तो बाद इननना पहला संग्रह ए वंड तो कुछ महान कवी होये जिनादा प्रवावपया बंदर गासंग्रेदी गाल कार रहे हमें रविंदर नाथ त्य गोर्वावे नात प्याव यह संग्रेदे दुरान जद हो एलिक वितामा लिखें हैं महां देवी वर्मा वह वड़ी विद्वान होई है महां कभी हूई है जैशंकर प्रशाद तापरवा अप्या मुहंब एकबाल दापाण पहला भी जिखर कर चुक। कि मुहम्मद इक वालदा प्रभाव प्या ये क्योंकि इनन dil शर्वारा ती उर्धूतु किति सी उर्धू मुशायरें जानते सी पहला है उत्थों प्रेषित होयसी मुहम्मद इक वाल तों ता उन्हस दा मत डूंगा रहा है न Т ten इस्तो इलावा सिर्फ एही नहें नहीं आउपर गुरमत का've-दावी-प्रवावरहे है गुर्वावण दावी-प्रवावरहे है सूफियां दे कलाम्म में दावी-प्रवावरहे है पाई वीर सिंई प्रवेसर पूर्ण सिंग इते शोरी एना मतलब इते मतलब गुर्मद्धा प्रबाब नहीं रहा मैं थोड़ा गलत बुढ़ गया थे गुर्मद्धा प्रबाब नहीं रहा क्यों क्यों कि उपरा कविता पड़िया अनुखा खुदारी पहला इना नहीं लिखी सी वह देविच जदेला ने क्या थे कि र इनाव पर ज्यादा प्रवाव नहीं रहा मतलब फिर पाई वीर सिंग तनी राम चात्रीक प्रोफासर पूरान सिंग दा इनाव ते प्रवाव द्रिश्टी गोचर नहीं हुंदा जे कर एस संग्रेदी गाल करे करिया पबंद्रगा दी ता एदे विच्च परमुख तोड़ते नजमा ज्यादा मिल दियाने नजम दे जदो नजम है राचदे ने एक केंदे ने की नजम ही एमिली चीज है नजम ही इस्तरा नदे एक विदय है जिदे नाल प्रक्तिवादी यते प्रक्तिवादी चीज नू बतल पेश किता जा सकता है समाजिक बुराइयान नू पेश किता जा सकता है नजम रही पेश कर सकते आँ प्रक्तिवादी जरीय रही पेश कर सकते आँ विचारता रहा प्रक्तिवादी अपना के पेश कर सकते आँ ते नजम ना वधिया पेश हो गो तो नजम जड़ी हुदिया हो योगि लोक हितो कारी हुदिया है लोक का दे हितो दी गल करती है नजम ऐजाहि विदह है इस करके नने कहा एंदा यह संग्रायडा बंदरगाः यह जा तरेना ने नजम माही लिखी अनए देविच त declarator ही केंदे एक जही वीदा एड़ा ना मनना सी जड़ी लोका दे हित्ता दी गल करूगी ते प्रक्तिवाद दी गल करूगी हत्यारबाद कोल दी गल करूगी नजम रही ही इस एक गल हो सकती है संबव एक गल हुन केडिया नजमा मिल दी आने इस संग्रेदे अंदर उशा बंदरगा जो एक सरलेख भी है काव संग्रेदा जहाजरान एव क्यां रखना है एड़े टेगोर उते अदा रहीता है जहाजरान टेगोर देजीवन उते अदा रहीता है सदर दरवाज ग्यान क्रिश्ना फेर पारोने के हाँ समाजवाद तर्ती माता उठावाले ता इस तरह एक मतलब बहुत कवितामाय देविच इन दी नजमाया जडिया है गिया ने बहुत मिल दिया ने बंदरगा सकने देविच खोर भी है गिया ने अपा सारिया ना दिकर ने थी कर सकते हुँन बाब बल्वांत इता कलियर है कि शुरूच तां बेशक ने तुक बंदी दा ख्यार रख्या सी पर बाद विचे खुला लेखन लग बैजी तोड़ा जाता है बेशक है छंद यूत शायर सी पर इने उस दी पवंदी नो सब कार्यानी हैगा तुकान द मर्यादा चे विश्वाँ स नहीं रख्या सी जी पवी तरा नहीं रख्या सी ठीक है तुकान दी मर्यादा hmm क्योंकि पूरी तरा में तहां के रहे हैं शुरूच दां मर्यादी तरहा तुकान तुे बख्यों बाद विचे थुड़ा हाट गया थी हां रास दाय ने ख्यार अपने कवितामा देविच बंदरगा काव संग्राइधी लग बग सारियां ही कवितामा गल करिये ता जीवन दे जिड़े मुडले मसले हुन देने मुण्याद्दी मसले हुन देने ओ पेश कर दिया ने इस करकी इनदा ये शाकार संग्राय है जीवन दे बुर्ज्ञदी मसल्यां दी गल किती गाई है तोबी प्रक्तिवादी टांगलाण किती गाई है याणि कि ये संग्रे प्रक्तिवादातार Зна 느या है बंदर गाई इस तो अग्या पगल कर देया नदे अगले काव संग्रेदी जो की चोनवा काम सब्सक्राइए उपर ले सारे काव संग्रेदियां कवितामा इदे विच दर्जने ता इदा नाम हैगा जी काव सागर उनिसो चरंजा इस विच परकाशित होया ठीकषपया जी कवितामा महानाद छो केड़ी कवितालाई अमरगीर छो केड़ी कवितालाई ज dressed के चोणवा काव संग्रेदालाया इदा चुननदा काम किता कवितामा दी छोंड जलन दा काम प्रसिद्ध विद्वान हैं जीदित उसी कंपेडिशन मेले किताब भी पड़द्यों प्रमानी के केंदेने मननी जान दी है किरपार सिंग कसेल उना ने एस संग्रैवास्ते कवितामा दी चोन किती ठीक है जी लागपाग एदे विच ओही कवितामा मिल दी आने जो इना ने अमरी सर रहनते होए लिखियां सी ता इक पात्री नाट कवालियां कई कवितामा भी एदे विच शामल है गियांने बस इक कोई पात्री नार लेटर जाने हों गियां ठीक है ओ एमेद्या कवितामा लिखन दी प्रेरना एनानों इक पात्री कवितामा लिखन दी प्रेरना ब साग वाली फेर पारोने के हाँ समाजवाद अते वेशवा कुझ एस्तरनी ही इसकी समधियां कुझ कवितावाने इक पात्री नाटक वाली है ता इस्तरा ए बाववान्द काव समधिया क्योंकि एदे विच जीवन सोरी एदे विच मतला है ये विच हर पाखनू किताव जागर क्योंकि पिछले चार समधिया विच्छों इजोन कर ली ता ये लगा समधिया एक वक्री पचान रखत है ठीकाट ये दुझे निडे पीडि इन दे कवी नियों विच चलो नेक्स्ट चाल देया आप काव सागर तो बाद चूंगी काव सागर दा कि चोनवा संग रहा है ता अगला इन दा काव संग रहा है गाजी सुगंद समीर जो कि 1989 इश्वी विच परकाशित होया पाशा विपाग बल्लों इन दे एस काव संग लेनू सर्वोतम पूस्तक काव मुष्तक दा सनमान भी मिलया ति एना दे काव लोक दा है एना दी अह लाटो के ने सफर दा है काव रेच ना दी सफर दा आकरी काव संग रहा सी जी आकरी मील पत्तर सी उन्यसु नाहाट चे परकाशित होया सी एस संग्राय तो पहला है अमरिसार छड़े सी ते दिल्ली आए सी एस संग्राय तो पहला यानि कि पहला वाले जिनने भी संग्राय सी यहो अमरिसार ही बैठके लिख दे रहे उना भी कवतामा ताहुन एस संग्राय वेले दिल्ली आगे सी मतलब एस संग्रेदिया कवितामा जातर दिल्ली विखे इनाने रहे के लिखियां एस समय दोराण सुकंद समीर या कवितामा लिखन दोराण इना अंदर एक नमी रंगत चड़ी इना दे उत्ते जिन्हों आपकेनिया सुहुजवाद्धी रंगत छू इस सुगंद समीर चूंकि सुहुजवाद्धी परविर्तिया नम्दर तां आ अगयों क्यों कि उस समें 19 जदी विच चूंकि सुग्जवाद्ध दा दोर चालत प्यासी तो में अपरविडिवल सीघूची में में हमें खरिवला क्रेक्वाइभी सुन्वाध। यूडिए लगती है। उदे विच्छ रिच्छ नामा करनियां मतलब कर रहे सी ताइस काव संग्राइन में वर्ग सुखांत समीर दिगाल करिये इदे उप्रवदे रेप असर सुझ वाद दीता राद है याद रखियो कुल अड़ता ली कवितामा मिल दियां नहीं ठीक है जी कुछ छोटी है कुछ वड़्डिया भी है यादँ नहीं तो सुगंद समी confess although यह कवितामा नहीं चाहर पाग गाँछवांड करिये देखह जा सकता हैं ठीक है चार पाग गाह्मिउच बाणड केना आफर पहले पागद अग करिए रांगते सुगंद हाँ से कि रांगते शुगंद यह तहरे विच लॉक्तर यह रही हैं ठीक ही को चालीग्न देख बहुत हैं तो लोग पीड़ विच बदलेया ओ लोग पीड़ा एड़ी है एड़ी प्रेम दी दुखदाई कसक है एड़ा उधी पेशकारी होई है ओ एस पाग्च जो पहले पाग्च मिल दी है ता एस संदारव विच अगर आप गल करिए निजी पीड़ तो लोग पीड़ निजी प्यार तनू लोग पीड़ नाल दे रांग विच पेश किता है ता एक बोट ही मशूर कविता दिया जी उसदाखार उस दाहा रोज रूट जाया करे पाके बनवाया करे तुसी आए में जी कुछ लाइन आने ठीक है पड़ियां होनी है सारे आने इस तो इलावा रात रानी नामक जड़ी है गी है कविता है ओ एदे विच एस पाग्च रांग ते सुखांद वाले चे रखी जा सकती है तु जे पाक दिगा लकारी सदा बहार नाम दिता है जिसनो गीदे विच नहीं दिहां दिद्ली दियां ढिए इमारता हुआँ याने विरासत मिलियाने उनना जिकर किता ऑचला कोषव गए विच रहानद आान्ग दिधोंद पाग्च बारिदे खै और दिद्ली दिद यूग चेतनादी कविता लगित्ती है यते उन्हों यूग दीगालांदी है ताँ एक नमे यूग दीगालांदी है प्राने प्रक्तिवादी दोड़ दा केंदा पुώρα लेखन करन दी कोशिश केंटी, नयाने प्रक्तिवाद क्योकी सुपाई चला गया सिया है उस संहड़ाया दुनान่ा, सुपातिश संहड़ाया थी है। आगे नामक कविता इस विच मिल दी है इने विच ये यूग ची येतना मतलब हर यूग च गेंदा नमी फिलोस्फी चाही दी जूरुत है नमे फालसफे दी पुराणे फालसफे दी माधियं मदवारा केंदा नमे यूग नूँ सेद नहीं मिल सकती कुछ नमा करना पहने ठीक अंतरगत दर्ज है नवीन आसगन आसका जी रखी है नवी जिन्दगी दी ठीक है जी नवी जिन्दगी दी आसे ने रखी है इस तो इलावा दुनिया कविता विच बिये ने एसे विशे नो दोराए है कि दुनिया सुपनानी है कि ये सच नू मतलब नू मानो दुनिया इं लेने दुनिया नामक कविता विच कही है जिन्दकी ते सुख नामक कविता विच जिन्दकी ते सुख नामक कविता विच जिन्दकी ते सुख मतला मनुख नूज अपने जिन्दकी विच हरीक मनुख नूखी चहीद है सुख चहीद है सुख दी तलास चो फिर रहे है इस तर जिए विदाहशा वादी थोडी जी कविता है जिदेवीच इनाने गजल दे कुछ नीएमा दा ख्याल रखे लिखन लगीए कवितानू किसे दिन तरया रखने कोशिश जा कोशिश जा हम गैओ कोशिश जा नामक कविता अगे मिल दिया जी यूच एंदल पाग देविच सुगंद समीर संग्रया देविच किसी दी कोशिष चहां अपने लक्ष नुप्राप्त करने की लक्ष सी की जड़े आम वर्दने ओ उप्रान पुंजीवाद नल तागरा लैन हत्यार बंद कोल करन ताहिस लक्ष दा जिकर सारा एक दा कोशिष विच हां ओ जि पात्तर होया चारली चैपलेन ओदे व्यक्ति चितर नूँ पेश किते हैं ठीक है जी ओ केंदा की चैपलेन है जड़ा हस है ओदे पिछे नेकां दूख छीपे होई ने यह इस तरह दी गाल किती है सा चारली चैपलेन देविच याने की जड़े पुंजीवाद दोर है ओद जुलमता है जारे है आम वर्ग दे उत्ते वो शोनी कर दे उपरो खासकी दखांदेने हो पर उना दे अंदर एक तरह दा फेर वी धर्द हैगा उन्हानों जगाना चांदा है उन्हानों ताहीं हत्यार बंद कोड़ी प्रेरित कर दा है एक कविता हैसियत मिल दी है ठीक है ज अपनी हैसियत दीवत लगा लगेति है कि मेरे इन्ही प्रेम मने लेशनी हैसियत आ आई में अपने प्यार न पूराजरी कार पाया मेंनु महब्भद दा चेप्टर बंद करना पोगा इस तरह 紅OC क्यूंकि इन्हें पतनी роती प राटी सिदह महब्भद दा चैप्टर संग मजबूरियाँ मजबूरियाँ मनुखता दिया मनुखता दिया मजबूरियाँ उलेख किता गया हुगा मनुखता दिया मनुखता दिया मनुखता दिया मनुखता दिया मनुखता दिया मनुखता दिया मजबूरियाँ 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 तेरे लई नामक एक उत्तम कविताइस पाग दिगरगल करिए ता इस तरह पा कैसा कद्यां की बलवन्त गारगी नेड़ा अपना आखरी संग्रहें काव संग्रहें लिखिया सुगंद समीर प्रकाशित होया उनसे उनाहाट विच ए थोड़ा जाप सुझवाद्धी थोड़ा नहीं पूरी तरह कहांगे सुझवाद्धी रंगत दे उपर चड़गी सी पासावी पाग बल्लों इनू सर्वोतम काव कुस तकवी इलान्या लिया उनसा समाने नू मिलेया ठीक है जी सुझवाद्ध वारे अपन डिटेल चिकल करांगे वैसे तो नू दास्दमा सुझवा सुझवाद्धी रंग वी चरंंगी मिल दी है वदेविछ को मलता हों धी है को मल पाव हुं देने कि करांगे जिकर अपना पर विर्टी देया दिए ठीक है जी लेक्चर विर्चर ता इस तरह इनदे सारी अपा रचना दीगा लगिती है जीवनी दीगा लगिती है प्रविर्ती दीगा लगिती है जान्दी जान्दे मैं तो अन्नों एक इनदी कुछ कवितावाने उनना दा नाम बोलदा जश्ट रब्दा हुकम उठावाले उजदा हार फुल जो मर्जा अगए सर्मद्दे मकबरेते राद दी राणी अज्जहवा वगदी रही कफण कफण मशूर है जी मुनशी प्रेम चन्दी कहानी कफण दे उत्तियदा रिते है श्याम दी लाली शीवनाच तेरा इक दिल है जा दो सुनेरी श्याम जिन्दगी ही जिन्दगी मिट्टी दा दीवा पिपल दिया च्छामा फुला राणी अदूरा गीत बेडी परदेशा विच अर्जोई नोजवान नोजवान नू बहुत ने होर मी बहुत कभी तावा ने इनिया सुन यादनी रहनिया जिनना में बूल लिय है मेरे ख्याल च्छ अफीशन्ट है एदे विच्चों पेपर दिविच प्रशन बंजेगा इस तो बाहर ताहुन की कही है कि पेपर सेट रखी पाएगा चलो आज वास से एन नाई जी लेक्चर त्यां ना सुने हो काफी वड़ा लेक्चर हो गया है अक्के उना पुरा एक पाएगा बड़ी लेक्चर वास्ते में माफी वी चाहूंगा पर मजबूरी सी कि मेरा मन्च सी कि में सारा कुछ दसा मेरे मन्च ये रहन दागी मैं अपने कुछ रखाना क्योंकि ग्यान वंडन ना ली वद्द है जादा गाल नहीं करांगे अपा जादा गाल अपा किसे हो बड़ी सारी अना